इन्वाइट कम्पनी से हर्याडवी गाना खड़ी मटके रिलीज होते ही वाइरल हो रहा है यह एक ऐसा गाना है जिसको लोग खुब पसंद कर रहे हैं गाने को लेकर गाजियाबाद के रैडिसन ब्लू होटल में एक प्रोग्राम का आयोजन किया गया जिसमें गाने की पूरी टीम साथ-साथ काफी संख्या में सोशल मेडिया स्टार भी मौजूद रहे और गाने की टीम के साथ-साथ सभी ने गाने पर जीब भर के डांस किया प्रोग्राम में आये सभी लोगों ने गाने की तारीफ करते हुए बताया किया हर्याडा का नंबर वन गाना साबित होने वाला है गाने को जादुगर ने लिखा है और गुलसन म्योजिक द्वारा गाने में म्योजिक दिया गया है राज मावर और आसु ट्विंकल ने इस गाने को गाया है सपना चौधरी और पुनी चौधरी ने गाने में एक्टिंग करके दर्शुकू का दिल जीत लिया है फरिस्ता इस गाने के डारेक्टर है जिनोंनों इस गाने को बनाने के लिए पूरा योगदान दिया है वह मंजीत सिंग नैन, स्रीमती वीनस बंदू और नीरस सिंग ने जो इस गाने के प्रडूशर है वहीं असिस्टेंट प्रडूशर उधित नागिया और अकास गुर्जर ने गाना बहुत अच्छा है आज की जैसे यूठ को पसंद है जिस टेस्ट का म्यूजिक चल रहा है और यह का हमारे हर्यानुई जितने भी हमारी इंडस्ट्री में आर्टिस्ट है सब बोलते हैं कि एक सीजन आता है जो जिसे हम वेडिंग सीजन बोलते हैं जिसमें ऐसे ही गानों का चलन आता है ऐसे ही थुमतने वाले गाने नाचने वाले गाने चाहिए होते हैं तो बिल्कुल ऐसे ही डिस्ट का गाना है एवर ग्रीन आप इसे बोल सकते हैं क्योंकि यह इस तरीके का गाना है कि आप किसी भी माहौल में कहीं भी इसको चला के भूब डांस कर सेंगे और शूटिंग हमने इसकी फतियाबाद की और फतियाबाद की लोकेशन से मेरा एक और बहुत अच्छा कनेक्शन है कि वहाँ चटपटप शूट हुआ था जो कि आज हर्याना का एक मिल्यट का गाना और मैं आशा करता हूं जितने वी आजकल यूथ है यूवा है यूवा या नहीं बुजुर्गों की भी जो वाँ पे सपना चौधरी जी का नाम है तो सपना चौधरी का यह जो गाना आ रहा है यह आज कल हर युवा पीडी से लेके बड़ों से लेके सभी लोग इसे लाइक करेंगे शेर भी करेंगे और सुनेंगे और दमाल मचाएंगे मैं यही बोलूगा कि मैं के साथ मुझे काम करने का मौका मिला मेरी तो लाइफ की बहुत बड़ी अचीवमेंट है मैं यह मानता हो इनके साथ मुझे मुझे बहुत अच्छा गाइड करा मेरे को और इनका इतना अच्छा नेचर है मैं इतना सपोर्ट करा मुझे बताया इतना सिखाया मुझे जो इनका experience था मैम का तो मुझे भी थोड़ा share करा इन्होंने तो मुझे बहुत मदद मुझी और मतलब future में मैम के साथ मैं दुबारा कोई गाना करो मतलब है वो बहुत बड़ी achievement है